कॉण्गर और कहां? प्रिश्ट नवासी पर कॉण्ग्रिस अधिवेशन 1880 से 1947 का एक नक्षा दرशाय गया है इस नक्षे में वो सारे शहर है जहां पर कॉण्ग्रिस का अधिवेशन हुआ है और यह किसके सनवे हुए है ये भी इस नक्षे में दर्शाय गया है कॉंग्रेस अधिवेशन से संबंदित हम आगे पढ़ेंगे प्रिश्ट नब्बे पहला अधिवेशन वर्ष 1885 स्थान बंबई अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बैनर जी विशेश 72 प्रतिनिधियों ने भाग लिया दूसरा अधिवेशन वर्ष 1886 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष दादा भाई नौरो जी तीसरा अधिवेशन वर्ष 1887 स्थान मदरास अध्यक्ष बदरुद्दीन तयब जी विशेश प्रतम मुस्लिम अध्यक्ष चौथा अधिवेशन वर्ष 1888 स्थान इलहबाद अध्यक्ष जॉर्ज यूल, विशेष्प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष पांचवा अधिवेशन, वर्ष अठाण सो नवासी, स्थान बंबई, अध्यक्ष सर वीलियम बेडरबन छटा अधिवेशन वर्ष अठारा सो नब्वे स्थान कलकत्ता अध्यक्ष सर्फिरोथ्षह महता साथवा अधिवेशन वर्ष अठारा सो इक्यानवे स्थान नागपूर अध्यक्ष पी आनन्द चाल्र आटवा अधिवेशन वर्ष 1892 स्थान इल्हाबाद अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बैनरजी नौवा अधिवेशन वर्ष 1893 स्थान लाहोर अध्यक्ष दादाभाई नौरोजी दसवा अधिवेशन वर्ष 1894 स्थान मदरास अध्यक्ष अल्फरेड वेब विशेश कॉंग्रिस सम्विधान का निर्मान 11 अधिवेशन वर्ष 1895 स्थान पुना अध्यक्ष सुरेंद्रनाथ बेनरजी 12 अधिवेशन वर्ष 1896 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष रहीम तुल्ला सयानी विशेश पहली बार वंदे मातरम गाया गया तेरवा अधिवेशन वर्ष अठारा सो सत्तानवे स्थान अम्रावती अध्यक्ष सी शंकरन नायर चोदवा अधिवेशन वर्ष अठारा सो अठारा सो अठानवे स्थान मदरास अध्यक्ष आनन मोहन दास अंद्रवा अधिवेशन 1899 स्थान लखनौ अध्यक्ष रमेंच चंद्रदथ 16 अधिवेशन वर्ष 1900 स्थान लाहोर अध्यक्ष एनजी चंद्रावरकर 17 अधिवेशन वर्ष 1901 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष दिनिशा इदूल जी वाचा अठारवा अधिवेशन, वर्ष 1902, स्थान एहम्दबाद सुरेंदरनाद बैनर जी अध्यक्ष उन्निस्वा अधिवेशन, वर्ष 1904, स्थान बंबई अध्यक्ष सर ह psychiatण किस्वा अधिवेशन, वर्ष 1905, स्थान बनारस, अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले 22 अधिवेशन वर्ष 1906 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष दादाभाई नौरोजी विशेश्ट पहली बार स्वराज शब्द का प्रयोग 23 अधिवेशन वर्ष 1907 स्थान सूरत अध्यक्ष डॉक्टराज बिहारी घोश विशेश्ट कॉंग्रिस का प्रथम विभाजन 24 अधिवेशन वर्ष 1908 स्थान मदरास अध्यक्ष डॉक्टराज बिहारी घोश 25 अधिवेशन वर्ष 1909 स्थान लाहोर अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन मालवीय 26-वा अधिवेशन वर्ष 1910 स्थान इलहाबाद अध्यक्ष वीलियम वेडरबर्ण 27-वा अधिवेशन वर्ष 1911 स्थान कलकत्ता अध्यक्र डॉक्टर बिष्ण नाराएं घरधर पहली बार जेनगर्मन गया गया विशेश 28 अधिवेशन वर्ष 1912 स्थान बाकिपुर अध्यक्ष आर एन माधुलकर 39 अधिवेशन वर्ष 1913 स्थान करांची अध्यक्ष नवाप सयद मोहम्मद भादुर 30 अधिवेशन वर्ष 1914 स्थान मदरास अध्यक्ष भुपेंद्रनाद बसू 31 अधिवेशन वर्ष 1915 स्थान बंबई अध्यक्ष सरसतेंद्र प्रसन्य सिना विशेश लौड वेलिंग्टन ने भाग लिया 32 अधिवेशन वर्ष 1916 स्थान लखनौ अध्यक्ष अंबिका चरण मजूमदार प्रविशेश मुस्लिम लीग से समझोता 33 अधिवेशन वर्ष 1917 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसंट विशेश प्रथम महिला अध्यक्ष अधिवेशन विशेश अधिवेशन वर्ष 1918 स्थान बंबई अध्यक्ष हसन इमाम विशेश कॉंग्रिस का दूसरा व्यभाजन 34 अधिवेशन वर्ग 1918 स्थान दिल्ली अध्यक्ष पंडत मदन मोहन मालविये 35 अधिवेशन वर्ष 1919 स्थान अम्रित्सर अध्यक्ष पंडित मोतिलाल नहरू 36 अधिवेशन वर्ष 1922 स्थान नागपूर अध्यक्ष नागपूर अध्यक्ष सीवी राज राधा वाचारियर विशेश कॉंग्रिस समिधान में परिवर्तन विशेश अधिवेशन वर्ष 1922 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष लालाजपतराय 47 अधिवेशन वर्ष 1921 स्थान एहमदाबाद, अध्यक्ष हकीम अजमल खां 48 अधिवेशन वर्ष 1902 स्थान गया, अध्यक्ष देशबंदू चित्रन जंदास 49 वर्ष 1923 स्थान काकी नाड़ा, अध्यक्ष मौलाना मुहम्मद अली विशेश अधिवेशन वर्ष ननिसो तेईस स्थान दिल्ली अधियक्ष अब्दुल कलाम आजाद विशेश सबसे युवा अधियक्ष 40 वा अधिवेशन वर्ष 1924 स्थान बेलगाउं अध्यक्ष महत्मा गांधी 41 वा अधिवेशन वर्ष 1925 स्थान कानपुर अध्यक्ष श्रीमती सरोजनी नाइडू विशेश प्रतम भारतिय महिला अध्यक्ष 42 अधिवेशन वर्ष 1926 स्थान गुहाटी अध्यक्ष शिरी एस शिरी निवास आयगार विशेश सदस्यों हेतु खादी वस्तर अनिवारिये प्रिश्ट 91 43 अधिवेशन वर्ष 1927 स्थान मदरास अध्यक्ष डॉक्टर M.A. अनसारी विशेश पूर्ण स्वाधिन्ता की मांग 44 अधिवेशन वर्ष 1928 स्थान कलकता अध्यक्ष पंडित मोतिलाल नहरू 45 अधिवेशन वर्ष 1939 स्थान लाहोर अध्यक्ष पंडे जवाहलाल नहरू विशेश पून स्वराजी की मांग 46 अधिवेशन वर्ष 1931 स्थान कराची अध्यक्ष सरदार वल्लभाई पटेल विशेश मौलिक अधिकार की मांग 47 अधिवेशन वर्ष 1932 स्थान दिल्ली अध्यक्ष अम्रित रंचोड दास सेथ 48 अधिवेशन वर्ष 1933 स्थान कलकत्ता अध्यक्ष शिरिमती नेली सेन गुपता 49 अधिवेशन वर्ष 1934 स्थान बंबई अध्यक्ष रॉक्टर राजेंदर प्रसाथ पचासवा अधिवेशन वर्ष 1936 स्थान लखनौ अध्यक्ष पंडि जवाहलाल नहरू इक्यानवा अधिवेशन वर्ष 1937 स्थान फैसपूर अध्यक्ष पंडि जवाहलाल नहरू विशेश गाउं में आयुजित प्रतम अधिवेशन 52 अधिवेशन वर्ष 1938 स्थान हरीपुरा अध्यक्ष सुभाष्चेंटर बोस 53 अधिवेशन वर्ष 1949 स्थान त्रिपुरी अध्यक्ष सुभाष्चेंटर बोस 54 अधिवेशन वर्ष 1940 स्थान रामगर अध्यक्ष अबुल कलाम आजाद 55 अधिवेशन वर्ष 1946 स्थान मेरट अध्यक्ष आचारे जेवी क्रिपलानी विशेश आजादी के समय अध्यक्ष 56 अधिवेशन वर्ष 1948 स्थान जैपुर अध्यक्ष बी पट्टाभी सितार मया संतानवा अधिवेशन वर्ष 1950 स्थान नासिक अध्यक्ष पुरुशोत्तम दास टंडन नोट डॉक्टर राजिनिर पसाद 1947 इस्वी में दिल्ली में हुई विशेश अधिवेशन के अध्यक्ष थे बावन बाईया प्रधम यूद तरायन का प्रधम यूद ग्यारा सो एक्यानवे इस्वी प्रित्वी राज ने मोहममद गौरी को हराया प्रशन रायी लड़ाई वर्ष 1526 ही प्रिणाम बाबर ने इब्राहिम लोदी को हराया खानवा का युद वर्ष 1527 इसवी परिणाम बाबर ने राणा सांगा को हराया चंदेरी का युद वर्ष 1528 इसवी परिणाम बाबर ने मेदी नाराय को हराया घागरा का युद वर्ष 1529 इसवी परिणाम बाबर ने अफगानों को हराया चौसा का युद वर्ष 1549 इसवी शेर्शहा ने हुमायू को हराया परनौज का युद वर्ष 1549 इसवी परिणाम शेर्शहा ने हुमायू को हराया पानिपत की दूसरी लढ़ाई वर्ष 1556 इसवी परिणाम अकबर ने हेमू को हराया तालिकोट का युद्ध वर्ष 1565 इसवी परिणाम विजयनगर सामराज्य का पतन। हल्दिगाटी का युद्ध वर्ष 1576 इसवी परिणाम अग्वरने महराना प्रताप को हराया। पलासी का युद्ध वर्ष 1757 इसवी परिणाम अंग्रेजों ने सिराजु दोला को हराया। वाडिवास का युद्ध वर्ष 1760 इसवी परिणाम फ्रांससियों की पराजये। पानिपत की तीसरी लड़ाई वर्ष 1761 इसवी परिणाम एहमत शह अबदाली ने मराठो को हराया। बकसर का युद्ध वर्ष 1764 इसवी परिणाम अंग्रेजों ने मीर कासिम को हराया। रुहेला का यूद्ध, 1794 ईस्वी। कुर्दा का यूद्ध, वर्ष 1795 ईस्वी, परिणाम निजाम की पराजय। प्रधं स्वतंत्रता संग्राम वर्ष 1857 यसवी, भारत चीन युद वर्ष 1962 यसवी, प्रधं भारत पाक युद 1965 यसवी, दुइतिय भारत पाक युद開ाल смотр 1901 यसवी नोट, प्रधं विश्वयुद 1914-1820 में एवं दुइतिय विश्वयुद 18-1945 में हुआ प्रेश्ट भयानवे